सरकार का कौन चहेता ठेकेदार है जो पैसा लेकर भी काम नहीं कर रहा है? अमरावती फ्लाईओवर का काम लटका पड़ा है, पिंजौर में बोले कालका विधायक प्रदीप चौधरी। रविवार को पिंजौर में मीडिया कर्मियों से बात करते हुए अमरावती फ्लाईओवर का निर्माण कार्य शुरू न करवाने को लेकर हरियाणा सरकार को घेरते हुए कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि सरकार का वो कौन चेता ठेकेदार है जो पैसा लेकर भी काम नहीं कर रहा और सरकार उसे छूट क्यों दे रही है? इतना सरकारी पैसा खर्च करने के बाद बने अमरावती फ्लाईओवर के धंसने पर भी संदेह है और इसकी जांच क्या होनी थी। उल्टा टूटे हुए अमरावती फ्लाईओवर के निर्माण को लटकाकर स्थानीय लोगों को मुसीबतें बढ़ाई जा रही है। जहां काम चल रहा है वहां बल्कि सर्विस रोड भी सही नहीं है। लोगों से टैक्स वसूलने के बाद भी टूटी सड़कों से चलने को जनता मजबूर है। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि बरसात के बाद आज तक भी सरकार ने न तो लोगों के नुकसान का मुआवजा दिया है, बल्कि जो लोग इस प्राकृतिक आपदा से भारी जान माल का नुकसान सहे थे उनके लिए ना तो मकान दिए गए, ना ही सरकार ने कोई आज तक राहत देने का काम किया है। उन्होंने कहा कि हिमाचल में हमारे से कई गुना अधिक बरसात से तबाही हुई है और उन्होंने अपने दुर्गम क्षेत्र में नुकसान को कवर कर लिया है, परंतु हरियाणा सरकार पूरी तरह से फेल साबित हो गई है। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि भारी बरसात से गत वर्ष जुलाई 2023 में अमरावती फ्लाईओवर धंस गया था, जिसके बाद उसे तोड़ दिया गया था, परंतु 10 महीने बीत जाने के बाद भी इस फ्लाईओवर का निर्माण कार्य नहीं किया गया, जिससे ट्रैफिक व्यवस्था बिगड़ी हुई है। कालका विधायक प्रदीप चौधरी ने कहा कि रायतन क्षेत्र के गांव के लोगों को पंचकूला की तरफ से आते वक्त अमरावती की तरफ वाले रास्ते से निकलने के लिए बड़ी दिक्कतें होती है। लोगों के झगड़े होते हैं और हमेशा हादसों का भी खतरा बना रहता है। सरकार पर बड़ा सवाल इसलिए उठ रहा है, कितने महीने बीत जाने के बाद भी फ्लाईओवर के निर्माण को एक इंच भी काम आगे नहीं बढ़ाया जा सका है।